Hey everyone, welcome back to Coachify. आज हम sports current affairs को डिस्कस करेंगे जो कि आपकी आने वाली exam Rajasthan state electricity board A और जे के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के सेशन में हम लोग सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स रिलेटेड current affairs को ही डिस्कस करेंगे जो कि होगी आपके जनवरी से लेके अप्रैल के मंथ तक के, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले आपकी एग्जाम के लिए। जैसे कि हमारा जो एग्जाम पैटर्न है उसमें आपका जो general knowledge and everyday science आने वाला है 48 मार्क्स के लिए, एंड उसमें इंक्लूड होता है current events including issue of state Rajasthan, national and international importance, person and place in current news, games and sports, science, Indian history, civics, geography, Indian polity etcetera with special reference to Rajasthan. जैसे कि हमने देखा इसमें आपको करंट इवेंट्स जो होने वाला है राजस्थान स्टेट में जो हो रहे हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन में एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो वो ऑलरेडी पार्ट वन का जो अगर राजस्थान का सेशन आपने नहीं देखा होगा तो वो जाकर देखो, उसमें आपको जो भी जैन, फेब और मार्च में राजस्थान रिलेटेड जो करंट इवेंट्स या फिर जो भी करंट न्यूज़ हुई थी, जो भी इश्यूज हुए थे, वो सारे डिस्कस किए गए। ठीक है, then national international importance and persons in current recent news, तो वो आपका पार्ट टू में कवर अप किया गया है। ठीक है, उसमें कुछ नेशनल न्यूज़ भी है, कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ भी है, कुछ अवार्ड्स है, डेज एंड थीम्स है, एंड जो भी रिसेंट न्यूज़ में जो भी चीज़ें आती है वो सारी आपकी पार्ट टू में कवर अप है। ठीक है, then games and sports आता है, तो गेम्स और स्पोर्ट्स के लिए आज का सेशन बनाया गया है। ठीक है, तो आज के सेशन में जो भी गेम्स और स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर है फ्रॉम जैन टू अप्रैल वो सारे कवर अप किए गए। ठीक है, थर्ड पार्ट वो आपका कवर अप हुआ है। Then आपका आता है science, Indian history, civics, geography and Indian polity, ये आपका कवर अप होने का है। तो इसका सेशन भी आपको ज़रूर मिलेगा, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको उसकी नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाएगी जैसे ही वो सेशन अपलोड होगा। एंड उसके साथ आपको राजस्थान का जो जीके मतलब कि static GK, complete static GK के लिए ये बेस्ट सेशन है, तो आपको ये देखना होगा बिफोर एग्जाम। तो ये तीन सेशन ऑलरेडी अपलोडेड है। आज का जो होगा वो फोर्थ सेशन होगा आपके लिए, जो कि स्पोर्ट्स रिलेटेड सेशन होगा, जिसमें स्पोर्ट्स रिलेटेड सारे current affairs को कवर अप किया गया है। एंड नेक्स्ट सेशन जो आपका आने वाला है वो science, Indian history, civics, geography के लिए भी आएगा। तो आपको चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको सब्सक्राइब करना है। अगर आपने ये सेशंस नहीं देखे तो वो सेशंस ज़रूर जाकर देखें। आपका ये एग्जाम के लिए 48 मार्क्स बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है, इसलिए आपको ये 48 मार्क्स के लिए अच्छे से पढ़ाई करनी है। जैसे आप टेक्निकल के लिए पढ़ाई कर रहे हो वैसे आप नॉन टेक्निकल पोर्शन के लिए भी अच्छे से पढ़ाई करें ताकि आप आपके एग्जाम पे अच्छा स्कोर कर पाए। ठीक है, तो आज का जो सेशन होगा वो बहुत अच्छा होगा, न्यूज़ फॉर्म में होगा।
क्वेश्चन आंसर्स नहीं होंगे, आपको न्यूज़ कवर अप की गई है और उनके साथ पिक्चर्स भी दिए गए हैं, सारी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको कवर अप किया गया है। तो आपको सेशन एंड तक के कंप्लीट देखना है, आपको अप्रैल तक की न्यूज़ मिलेंगी, कहीं पे भी स्किप नहीं करना है अगर आप अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो। इसलिए आपको सेशन कंप्लीट एंड तक के देखना है, जो कि आपका स्पोर्ट्स और गेम्स को कवर अप करवाएगा। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं हमारा सबसे पहला न्यूज़। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं हमारा सबसे पहला न्यूज़ रिलेटेड टू स्पोर्ट्स। तो सबसे पहला न्यूज़ है हमारा Japan's Nozomi Okuhara has won the All England badminton championship women's title. Japan की नोजोमी ओकुहारा ने All England badminton championship women's category में जीत लिया है। नेक्स्ट है हमारा President Ramnath Kovind has inaugurated the newly revamped Motera cricket stadium in Ahmedabad which has been renamed the Narendra Modi stadium. Motera cricket stadium जो कि अहमदाबाद में है उसका नाम चेंज कर दिया गया है, अब रख दिया गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम एंड इसे इनॉग्रेट किया है रामनाथ कोविंद जी ने। नेक्स्ट है नोवाक जोकोविच and Naomi Osaka wins Australian Open 2021। इस साल का सबसे पहला ओपन जो कि खेला गया ऑस्ट्रेलिया ओपन 2021, उसमें नोवाक जोकोविच एंड नाओमी ओसाका ने जीत हासिल की है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ये ध्यान में रखना होगा। और एक और बात इंपॉर्टेंट मुझे आपके साथ शेयर करनी थी, वो बात ये थी कि हमने ये सिलेबस रीड किया, उन्होंने लास्ट में लिखा है with special reference to Rajasthan. Definitely Rajasthan को स्पेशल रेफरेंस दिया जाएगा, उसकी न्यूज़ को कवर अप किया जाएगा, बट इसका मतलब ये नहीं होता है कि आपको बाकी स्टेट की कोई क्वेश्चंस नहीं देखने मिलेंगे, बाकी स्टेट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं देखने मिलेगा। जैसे कि पिछले राजस्थान का जो करंट अफेयर का एक वीडियो डाला गया, उसमें कमेंट्स आए, उसमें बोला गया कि आप उत्तराखंड की न्यूज़ कैसे कवर अप करवा रहे हो। गाइस, मैं आपको एक ही चीज़ बोलना चाहती हूँ, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के बारे में पूछा जाएगा। आपको बोला गया है नेशनल एंड इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस, ठीक है, persons, places in recent news, games and sport, जो भी ये आपका सिलेबस है ये राजस्थान को तो स्पेशल रेफरेंस दिया ही जाएगा, बट बाकी स्टेट से रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आपको ओवरऑल सारा प्रिपेयर करना है, राजस्थान का फोकस रखना है, ठीक है। इसलिए आपका ये डाउट मैंने क्लियर किया, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये डाउट था कि आप बाकी स्टेट्स के कैसे क्वेश्चंस कवर अप करवा रहे हो। तो आपको सब कुछ ध्यान में रखना है, बट फोकस आपका होना चाहिए राजस्थान पे, लेकिन बाकी चीज़ों को आपको नहीं छोड़ना है बिकॉज वो भी इंपॉर्टेंट है, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपको देखने ज़रूर मिलेंगे। बढ़ते हैं आगे। In cricket, India legends defeated Sri Lanka legends by 14 runs to clinch the Road Safety World Series final title held at Shaheed Veer Narayan Singh International Stadium in Raipur, Chhattisgarh. Sachin Tendulkar was the captain, captain of the India Legends. Road safety world series खेला गया रायपुर छत्तीसगढ़ में।
उसमें इंडिया लेजेंड ने जीत लिया है श्रीलंका लेजेंड्स को हरा के। ठीक है, ये हुआ शहीद वीर नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में और इस सीरीज़ के जो कैप्टन कैप्टन थे वो थे सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट है yogasana included in Khelo India Youth Games 2021। Yogasana include किया गया है खेलो इंडिया के यूथ गेम्स में 2021 में। Indian wrestler Bajrang Punia has regained his world number one ranking after clinching a second successive gold medal at the Macau Pelican Ranking Series. Bajrang Punia ने दूसरी बार मैटो पेलिकॉन सीरीज में गोल्ड मेडल जीतकर वो वर्ल्ड के नंबर वन रेसलर बन चुके हैं। नेक्स्ट है Aniyan Mithun wins gold at South Asian Wushu tourney. Aniyan Mithun जो है उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है एशियन वुशु टॉर्नी में। Lewis Hamilton won the F one Bahrain Grand Prix 2021। Lewis Hamilton जो कि मर्सिडीज के चलाते हैं उन्होंने जीता है Bahrain Grand Prix. Shreyas Iyer signs up with Lancashire for Royal London Cup 2021। Iyer become sixth Indian to sign for Lancashire. Shreyas Iyer ने लंकाशायर एक क्लब होता है उसे ज्वाइन कर लिया है और ये छठवें इंडियन है जिन्होंने लंकाशायर कप में ज्वाइन किया है। इससे पहले फोर इंडियन क्रिकेटर्स ने इसे ज्वाइन किया है जो कि थे मुरली कार्तिक, दिनेश मोंगिया, वीवीएस लक्ष्मण एंड सौरव गांगुली। ये चार इंडियन क्रिकेटर्स हैं जिन्होंने लंकाशायर क्लब में ज्वाइन किया था ऑलरेडी और सबसे पहले जो इंडियन क्रिकेटर थे जिन्होंने ज्वाइन किया था उनका नाम है फारूक इंजीनियर, जो कि उन्होंने ज्वाइन किया था 1968 में। ठीक है, ये एक विकेट कीपर थे, विकेट कीपर बैट्समैन थे फारूक इंजीनियर, जिन्होंने सबसे पहले 1968 में लंकाशायर क्लब में ज्वाइन किया था। उनके बाद चार इंडियंस ने ज्वाइन किया, मुरली कार्तिक, दिनेश मोंगिया, वीवीएस लक्ष्मण एंड सौरव गांगुली। और अभी जो सिक्स्थ क्रिकेटर है जिन्होंने ये ज्वाइन किया है वो है श्रेयस अय्यर, जिन्होंने लंकाशायर क्लब में ज्वाइन किया है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा India tops the medal tally with 15 gold at Delhi ISSF shooting world cup. तो आईएसएसएफ का शूटिंग वर्ल्ड कप हुआ जो कि दिल्ली में हुआ, इसमें इंडिया ने टॉप किया है और 15 गोल्ड मेडल्स हासिल किए। टोटल इंडिया ने 30 मेडल्स को हासिल किया है, 15 गोल्ड कैटेगरी में, 9 सिल्वर कैटेगरी में एंड 6 ब्रॉन्ज कैटेगरी में। तो टोटल 30 कप्स इंडिया ने जीता है। आईएसएसएफ का फुल फॉर्म होता है international shooting sport federation world cup में। ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर होता है वो म्यूनिक जर्मनी में। अब इसमें जो जो मेन विनर्स है उनको हम डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में आपको पूछे जा सकते हैं। ठीक है, आपको क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा कि आईएसएसएफ कहाँ पे हुआ, आंसर होगा दिल्ली।
ठीक है, फिर आईएसएफ का हेडक्वार्टर पूछा तो होगा म्यूनिक जर्मनी। फिर आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि गोल्ड मेडल कितने जीते, 15, सिल्वर पूछा तो 9, ब्रॉन्ज पूछा तो 6, टोटल पूछा तो 30। एंड ये भी पूछा जा सकता है कि आईएसएफ का वर्ल्ड कप में कौन सी कंट्री ने टॉप किया, तो वो है इंडिया। ठीक है, अभी तक समझ में आया। अब हम इसमें जो विनर्स है उसको डिस्कस करेंगे। तो हमारे इंडिया के जो विनर्स है, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर, इन्होंने जीता है मेंस 50 मीटर राइफल में गोल्ड मेडल। Then Chinki Yadav ने जीता है विमेंस 25 मीटर पिस्टल में gold medal. And Yashaswini Singh Deswal ने जीता है विमेंस 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल। तो ये तीन गोल्ड मेडल आपको ध्यान में रखने होंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देन आपको सिल्वर मेडल में ध्यान में रखना है सौरभ चौधरी, ठीक है, जिन्होंने मेंस 10 मीटर एयर पिस्टल में सिल्वर मेडल जीता है। राही सरनोबत ने जीता है विमेंस 25 मीटर पिस्टल में सिल्वर मेडल। Then Manu Bhaker ने जीता है विमेंस 10 मीटर एयर पिस्टल में सिल्वर मेडल। ठीक है, ब्रॉन्ज में भी आपको मनु भाकर का ध्यान में रखना होगा, उन, उन्होंने ब्रॉन्ज में विमेंस 25 मीटर पिस्टल में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। ठीक है, तो जो भी इसमें नेम्स है सौरभ चौधरी, राही सरनोबत, मनु भाकर, दिव्यांश सिंह परमार, ये बहुत फेमस नेम्स है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। नहीं आप पूरा टेबल लर्न कर सकते हो तो एटलीस्ट उसमें के जो फेमस वंस है उसको आपको ध्यान में रखना होगा। बढ़ते आगे, नेक्स्ट है the second edition of Khelo India University Games 2021 is scheduled to be held in Karnataka. अब खेलो इंडिया के जो यूनिवर्सिटी गेम्स है वो कर्नाटका में होने वाले हैं, कर्नाटका के बेंगलुरु में होने वाले हैं, जैन यूनिवर्सिटी के अंदर में। ठीक है, ये सेकेंड एडिशन होने वाला है। इससे पहला एडिशन जो हुआ था वो उड़ीसा में हुआ था, Kalinga institute of industrial technology में, जो कि 2020 में हुआ था। इसके साथ ही हम यूथ गेम्स और विंटर गेम्स को भी डिस्कस करेंगे। यूथ गेम्स का इस साल फोर्थ एडिशन होने वाला है जो कि हरियाणा के पंचकुला में होने वाला है, और प्रीवियस थ्री जो है मैंने टेबल में मेंशन किया है। 18 का हुआ था दिल्ली में, 19 का हुआ था पुणे महाराष्ट्र में, 2020 का हुआ था गुवाहाटी असम में, एंड इस साल का जो होगा वो हरियाणा के पंचकुला में होने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है। देन खेलो इंडिया के जो विंटर गेम्स है उसका फर्स्ट एडिशन 2020 में हुआ था जो कि लेह लद्दाख में हुआ था, एंड सेकेंड एडिशन जो कि इस साल जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में हुआ। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा Al Ain world shooting para sport world cup 2021 जो कि यूएई में हुआ, उसमें इंडिया ने थर्ड प्लेस हासिल किया है। Third place in the medals to be table in the Al Ain 2021 world shooting para sport world cup. India Singhraj and Manish Narwal won gold in world shooting para sport world cup 2021।
तो ये जो Al Ain world shooting para sport हुआ ये यूएई में हुआ, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। उसके बाद सेकेंड चीज़ ध्यान में रखनी है कि इंडिया ने थर्ड प्लेस हासिल किया है मेडल्स को जीतकर, ठीक है। और इंडिया के सिंहराज और मनीष नारवाल ने इसमें गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो ये तीन चीज़ें ध्यान में रखनी होगी कि ये कहाँ पर हुई, ये यूएई में हुई, उसके बाद इंडिया का थर्ड प्लेस आया और गोल्ड मेडल जो जीता है वो सिंहराज एंड मनीष नारवाल ने जीता है। नेक्स्ट है Bhavani Devi became the first ever Indian fencer to qualify for the Olympics. Bhavani Devi जो है वो पहली फेंसर बनी है जो कि क्वाल-, अ, क्वालिफाई करेगी ओलंपिक्स में। Indian boxer Mary Kom has been appointed as the chairperson of the International Boxing Association Champions and Veterans Committee. तो मैरी कॉम जो है वो AIBA को चेयरपर्सन अपॉइंट हो चुकी है। तो मैरी कॉम जो होगी वो AIBA की चेयरपर्सन होगी। नेक्स्ट है founder of Ultimate Battle is Tarun Gupta. It is an online e sport platform where gamers can test their mettle against others without paying a fee. Ultimate Battle जो है ये एक ऑनलाइन ई स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे गेमर्स लोग वो एक दूसरे की काबिलियत को टेस्ट करेंगे। मेटल मतलब कि क्या होता है कि एक दूसरे की काबिलियत को टेस्ट करना, तो वो एक दूसरे की काबिलियत को टेस्ट कर सकते हैं विदाउट पेइंग अ फी। तो अल्टीमेट बैटल जो है वो एक ऑनलाइन ई स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है जो कि गेमर्स के लिए लाया गया है। बिना फीस पे किए वो एक दूसरे की वहाँ पर काबिलियत चेक कर सकते हैं। Mithali Raj becomes the first Indian women cricketer to score 10,000 international runs. Mithali Raj पहली इंडियन विमेन बनी है जिन्होंने स्कोर किया है 10,000 international runs. England opener Tammy Beaumont won the ICC Women's Player of the Month for February. February की ये प्लेयर ऑफ द मंथ बनी है टैमी ब्यूमोंट जो कि इंग्लैंड की ओपनर है। नेक्स्ट है Indian spinner Ravichandran Ashwin was awarded the ICC Player of the Month award for February. The IC, ICC का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि फरवरी की फीमेल कैटेगरी में बनी है टैमी ब्यूमोंट जो कि इंग्लैंड की ओपनर है। उसी तरह इंडियन के, इंडिया के जो स्पिनर है रविचंद्रन अश्विन वो बने हैं player of the month February के। नेक्स्ट है Indian ace shuttler PV Sindhu has won a silver medal in the BWF Swiss Open Super 300 in the final of the women single event held at Basel Switzerland. तो पीवी सिंधु जो है वो शटलर है जिन्होंने सिल्वर मेडल हासिल किया है स्विस ओपन सुपर 300 में। स्विस ओपन चैंपियनशिप में पीवी सिंधु ने सिल्वर मेडल हासिल किया है जो कि बेसल स्विट्जरलैंड में हुआ। नेक्स्ट है Kieron Pollard becomes third man to hit a six sixes in an over.
किरण पोलार्ड ये तीसरे प्लेयर है जो कि पूरे ओवर के अंदर इन्होंने सिक्स, सिक्स ही मारा है। तो ये ऐसे तीसरे प्लेयर बन गए जिन्होंने पूरा ओवर, कंप्लीट ओवर सिर्फ सिक्स मारा है और ऐसे ये थर्ड प्लेयर बन चुके हैं। India's Varun Kapoor and Malvika Bansod clinched the men's and women's single title respectively at the 2021 Uganda International Badminton Tournament in Kampala. India के जो वरुण गुप्ता है एंड मालविका बंसोड है, इन्होंने मेंस और विमेन में सिंगल टाइटल हासिल किया है 2021 का युगांडा इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट जो कि कंपाला में हुआ। ठीक है, तो युगांडा का जो बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ कंपाला में, उसमें इंडिया के वरुण कपूर और मालविका बंसोड ने men singles and women singles में टाइटल हासिल किया है। Vinesh Phogat wins a gold in Ukraine wrestling event, very important. Vinesh Phogat ने गोल्ड मेडल जीता है यूक्रेन रेसलिंग इवेंट में। नेक्स्ट है All India Football Federation confirms Odisha as the venue for the forthcoming Hero Indian Women League 2021. This is the fifth edition of IWL. अभी जो आने वाली है हीरो इंडिया वुमेन लीग आने वाली है 2021 की, उसके लिए वो जो उसके लिए जो वेन्यू डिसाइड हो चुका है वो है उड़ीसा। उड़ीसा में होने वाला है हीरो इंडिया वुमेन लीग 2021 का एंड ये फिफ्थ एडिशन होने वाला है इंडियन, इंडियन वुमेन लीग का। The Indian trio of Angad Vir Singh Bajwa, Mairaj Ahmad Khan and Gurjot Khangura after 7 rounds of qualifications won the bronze medal after defeating the Kazakhstan team in the men's skeet team event at the International Shooting Sport Federation Shotgun World Cup in Cairo, Egypt. तो इंडिया के जो ये तीन लोग हैं, अंगदवीर सिंह बाजवा, मेराज अहमद खान एंड गुरजोत कांगुरा, इन्होंने कजाकिस्तान की टीम को हराकर मेंस की टीम इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है जो कि कैरो इजिप्ट में हुआ था। नेक्स्ट है International Cricket Council has impose 8 years ban on former UAE players Mohammad Naveed and Shaiman Anwar Butt for all cricket for trying to fix the matches during the T20 World Cup qualifiers in 2019. तो आईसीसी ने 8 साल का बैन लगाया है यूएई के जो प्लेयर्स है मोहम्मद नवीद एंड शैमान अनवर भट्ट पे, इन्होंने मैच, मैच फिक्सिंग के लिए इन पे 8 साल का बैन लगा दिया गया है जो कि यूएई से बिलोंग करते हैं Mohammad and Shaiman. Sprinter S Dhanalakshmi beat national record holder Dutee Chand to win women's 100 metre sprinter final in the Federation Cup Senior National Athletic Championship in the Patiala. National Athletic Championship जो कि पटियाला में हुई उसमें एस धनलक्ष्मी ने द्यूती चंद का जो रिकॉर्ड है वो ब्रेक कर दिया है। नेक्स्ट है Union Territory of Jammu Kashmir top the medal tally in the second edition of the Khelo India Winter Games.
तो खेलो इंडिया के जो विंटर नेशनल गेम्स हुए उसमें उसका जो सेकेंड एडिशन हुआ उसमें जम्मू कश्मीर ने टॉप किया है। नेक्स्ट है the India athlete Avinash Sable set a new national record in the men's 3000 meter steeplechase event in the ongoing Federation Cup Senior National Athletic Championship in Patiala. तो अविनाश साबले जो है इन्होंने अपना नया रिकॉर्ड बनाया है मेंस के 300 मीटर स्टेपल चेस इवेंट में, जो कि पटियाला में हुआ। नेक्स्ट है Sri Lankan pacer Dhammika Prasad quits international cricket. Sri Lanka के जो पेसर है धम्मिका प्रसाद, उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट को क्विट कर दिया गया है। R Vinay Kumar announce retirement for all forms of cricket. R Vinay Kumar जो है उन्होंने सारे क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली है। And Yusuf Pathan announce retirement from all forms of cricket. Yusuf Pathan ने भी सारे क्रिकेट से अनाउंस रिटायरमेंट ले ली है। तो यहाँ पे तीनों की रिटायरमेंट ये धम्मिका प्रसाद, ऐसा पूछा जाता है धम्मिका प्रसाद जो है वो कौन से टीम से बिलोंग करते थे, तो वो श्रीलंका से बिलोंग करते हैं, उन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। Then R Vinay Kumar and Yusuf Pathan, ये दोनों भी इंडिया टीम से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है हमारा Manika Batra wins single title at 82nd national table tennis championship at Tau Devi Lal sport complex in Panchkula Haryana. Manika Batra ने 82nd national table tennis championship में जीता, जो कि आपका ताऊ देवी लाल स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स पंचकुला के हरियाणा में हुआ। तो पंचकुला के हरियाणा में हुई ये टेबल टेनिस चैंपियनशिप, जिसका खिताब जो है वो मनिका बत्रा ने जीता है। Uzbekistan Tashkent to host AIBA 2023 men's boxing world championship. तो ये मेंस का वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो होने वाला है 2023 का, वो उज़्बेकिस्तान के ताशकंद में होने वाला है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि AIBA का 2023 का जो चैंपियनशिप होने वाला है वो कहाँ पर होने वाला है, तो वो उज़्बेकिस्तान के ताशकंद में होगा। नेक्स्ट है seven time Formula One championship Lewis Hamilton was awarded knighthood in the United Kingdom New Year honour list. तो लुइस हैमिल्टन को नाइटहुड अवार्ड दिया गया यूनाइटेड किंगडम की न्यू ईयर की ऑनर लिस्ट में, जो कि seven time Formula One championship के विनर है। Next, Chris Morris becomes IPL's most expensive player. Chris Morris जो है वो आईपीएल टीम के आईपीएल के सबसे एक्सपेंसिव प्लेयर बन चुके हैं। Dhaka marathon 2021, Jigmet Dolma from the Ladakh wins fourth position. Dhaka का जो मैराथन हुआ 2021 का, उसमें इंडिया के जिगमेट डोलमा जो कि लद्दाख से बिलोंग करते हैं, उन्होंने फोर्थ पोजीशन हासिल किया। ITBP Indo Tibetan Border Police wins IHAI National Ice Hockey Championship.
आईटीबीपी ने जीता है national ice hockey championship. First ever Khelo India Zanskar winter sport festival begins in Ladakh. पहली बार खेलो इंडिया का झांस्कर विंटर स्पोर्ट जो है वो लद्दाख में खेला गया। BCCI, BCCI secretary Jay Shah takes over as the president of ACC. BCCI के जो सेक्रेटरी है जय शाह, वो अब एसीसी जबकि एशियन क्रिकेट काउंसिल के भी प्रेसिडेंट बन चुके हैं। नेक्स्ट है Assam government appoints Hima Das as the DSP. Assam government ने हिमा दास को डीएसपी बना दिया गया है। Kings 11 Punjab rename as Punjab Kings ahead of IPL auction. Kings 11 Punjab का नाम चेंज करके अब रख दिया गया है पंजाब किंग्स इस साल के आईपीएल के ऑक्शन में। Ashok Dinda announces retirement from all forms of cricket. Ashok Dinda ने सारे क्रिकेट के फॉर्म से रिटायरमेंट ले ली है। Cricket India retains Border Gavaskar Trophy by defeating Australia in 2021 Test Series. India created history by defeating Australia for the first time at the Gabba, Brisbane in 32 years. India ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को जीत लिया है ऑस्ट्रेलिया को हराकर। ये 32 साल बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया ने मतलब ऑस्ट्रेलिया टीम को हरा दिया गया है और इंडिया ने ये ट्रॉफी जीत लिया है, जो कि गाबा के ब्रिस्बेन में हुआ था। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी किसने जीता, तो वो इंडिया ने जीता। किसे हराया? ऑस्ट्रेलिया को हराया। और ये 32 इयर्स के बाद में ऐसा हुआ है कि ऑस्ट्रेलिया को कोई टीम हरा पाई है, और ये हुआ था गाबा ब्रिस्बेन में। नेक्स्ट है 14 year old Leon Mendonca from Goa became India 67 chess grand master. 14 साल के लियोन मेंडोका जो है वो गोवा के, जो कि गोवा से बिलोंग करते हैं, वो इंडिया के 67 चेस ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। नेक्स्ट है BCCI cancel Ranji trophy 2021 for the first time. BCCI ने पहली बार रणजी ट्रॉफी को 2021 में कैंसिल किया। Former pacer Merv Hughes inducted into Australian cricket hall of fame. तो ये एक पेसर है मर्व ह्यूज, जिन्हें Australia cricket hall of fame में शामिल किया गया। Tamil Nadu beat Baroda to claim Syed Mushtaq Ali T twenty trophy. तो तमिलनाडु ने जीत लिया है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी बड़ौदा को हराकर। Naman Ojha announces retirement from all forms of cricket. Naman Ojha ने सारे क्रिकेट के फॉर्म से रिटायरमेंट ले ली है। Ishant Sharma becomes third Indian pacer to take 300 test wickets. Ishant Sharma ने ये थर्ड इंडियन पेसर बन चुके हैं जिन्होंने 300 टेस्ट विकेट ले ली। Joe Root becomes first batsman to score 200 in 100 test. Joe Root जो है वो पहले बैट्समैन बन चुके हैं जिन्होंने 200 रन स्कोर किए हैं 100 टेस्ट में।
नेक्स्ट है first ever Asian online shooting championship organised by Kuwait Shooting Federation. India top the medals tally by bagging 11 medals, 4 in gold, 2 in silver and 5 in bronze medals. तो एशिया ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप हुआ जो कि कुवैत में हुआ, इसमें इंडिया ने टॉप किया है। इंडिया ने टोटल 11 मेडल्स को जीता है, 4 गोल्ड, 2 सिल्वर एंड 5 ब्रॉन्ज। ठीक है, ये सबसे पहली बार हुआ है एशिया का ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप जो कि कुवैत में, कुवैत ने ऑर्गेनाइज किया था। Ajay Singh re-elected as a president of Boxing Federation of India. Ajay Singh फिर से प्रेसिडेंट बन चुके हैं बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के। ICC introduce player of the month award to recognise the best performances of cricketers Rishabh Pant जनवरी। जनवरी में ऋषभ पंत बन चुके हैं ICC player of the month. ठीक है, जैसे कि फरवरी में बने आर अश्विन, उसी तरह जनवरी में बने हैं Rishabh Pant. Lasith Malinga retired from franchise cricket, will not play for Mumbai Indians. Lasith Malinga जो है उन्होंने जो भी फ्रेंचाइज में क्रिकेट खेली जाती है उसमें रिटायरमेंट ले ली है, तो वो अब मुंबई इंडियंस के लिए नहीं खेलेंगे। Assam Rifle Public School launch as Khelo India Sports School. जो आसाम राइफल्स पब्लिक स्कूल थी उसे अब खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल करके लॉन्च कर दिया गया है जो कि शिलोंग में है। नेक्स्ट है विजय हजारे ट्रॉफी 2021। इसके जो विनर्स है इस साल वो है मुंबई। मुंबई ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का खिताब जीता है और चौथी बार मुंबई ने विजय हजारे ट्रॉफी को जीता है। Chess player Koneru Humpy from Andhra Pradesh has won the BBC Indian sports person sports women of the year award for 2020। ये चेस प्लेयर है कोनेरू हम्पी, जिन्हों जो कि आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती है। इन्होंने BBC Indian sports women of the year award जीता है 2020 का। Kiren Rijiju inaugurates Khelo India State Centre of Excellence for Rowing Discipline at the Jammu and Kashmir Sport Council Water Sport Academy at the Nehru Park in the world famous Dal Lake in Srinagar. Kiren Rijiju ने इनॉग्रेट किया Khelo India State Centre of Excellence for Rowing जो कि उन्होंने किया श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में उन्होंने इनॉग्रेट किया है Khelo India State Centre of Excellence for Rowing. FIFA has suspended the Pakistan Football Federation and Chadian Football Association. FIFA ने सस्पेंड कर दिया गया है पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन को एंड चांडियन फुटबॉल एसोसिएशन को। Hubert Hurkacz of Poland won the biggest title career in Miami Open final. Miami Open final में ह्यूबर्ट हर्क्स जो कि पोलैंड से बिलोंग करते हैं उन्होंने टाइटल जीता है। Indian Army officer Bharat Panu breaks 2 Guinness World Record for fastest solo cycling. Indian Army officer है ये भरत पानू, जिन्होंने 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड को ब्रेक किया है और ये फास्टेस्ट सोलो साइकिलिंग में इन्होंने फास्टेस्ट सोलो साइकिलिंग में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जीत लिया है और इन्होंने इसके साथ 2 वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं।
जो कि इंडियन आर्मी ऑफिसर है Bharat Pan. Indian sprinter Dutee Chand has been chosen for the inaugural edition of the Chhattisgarh Virni Award by the Chhattisgarh state government. Indian sprinter है ये द्युति चंद, जिन्होंने, जिनको छत्तीसगढ़ का विरनी अवार्ड मिला है by the Chhattisgarh state government. The Great Khali has been inducted into a W W Hall of Fame class of 2021। Great Khali को W W Hall of Fame 2021 में शामिल किया गया है। Mercedes star Lewis Hamilton won Bahrain Grand Prix, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि लुइस हैमिल्टन ने बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जीता है। तो ये थे हमारे आज के sports current affair from the month January to April. ये सारे इंपॉर्टेंट current affairs की न्यूज़ को आपको ध्यान में रखना होगा। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नेक्स्ट जब भी सेशन आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। So guys, thanks for watching and have a nice day.